जनरल शर्मा, मैं आपसे शुरुआत करना चाहूंगी। ये जो इस समय हम नक्शे पर देख रहे हैं, रूस हर ओर से जा रहा है, हर ओर से दबाव बना रहा है। गुंजाइश कितनी है यूक्रेन के लिए? सिर्फ उस गुरिल्ला वॉर की बात हम कर रहे हैं कि जब वो प्रवेश कर जाएगा कीव में तब उसे उस तरह का रेजिस्टेंस, क्योंकि अभी तो हम देख रहे हैं कि रूसी सेना तेजी से बढ़ रही है, कम से कम जो इंफॉर्मेशन निकल कर आ रही है।
थैंक यू श्वेता यहाँ बुलाने के लिए। आ, मैं कहना चाहूँगा कि जब कोई एक ऐसा राष्ट्र जैसे कि रूस ने ये प्लान बनाया है तो ये प्लान डिटेल में बना होगा। उन्होंने ये सोच समझ के प्लान बनाया है कि उसका एंड स्टेट क्या है, एंड गेम क्या करना है, कहाँ तक जाना है, कितने दिन का प्लान है और किस हिसाब से करना है। तो उनकी जो फौज का प्रीपॉन्डरेंस है, हमलावर का सदा प्रीपॉन्डरेंस रहता है, उनका जो प्रीपॉन्डरेंस, उनकी ज़्यादा फौज है, वो उस फौज उस प्लान के मुताबिक चल रही है। पहली गोली फायर होने के बाद हर प्लान के बाद चेंज करने की आवश्यकता पड़ती है। तो जहां तक ऐसे अभी लग रहा है लास्ट दो दिनों में, तो उनका प्लान उनके प्लान के मुताबिक ही चल रहा है। उन्होंने कीव को आइसोलेट कर दिया है, खार्किव को आइसोलेट कर दिया है, मेजर सिटीज में अंदर नहीं घुसे हैं और अपने प्लान के मुताबिक उन्होंने आगे बढ़कर एक कार्य कार्य किया है।
जनरल दयाल,
देखिए,
और इनमें से कई इलाके तो हैं जो अब रूसी सेना के नियंत्रण में भी आ चुके हैं, उनका दावा है।
बिल्कुल, देखिए जैसे रिपोर्ट आ रही है, खार्किव को आइसोलेट करने के बाद वो पल्तोवा की तरफ इधर सेंटर की तरफ बढ़ रहे हैं। सूमी को जैसे उन्होंने आइसोलेट किया, सूमी से उन्होंने जो है उनका सीधा का सीधा एकदम से कीव की तरफ गए और जो सेंकिया या जो चेर्नविया जगह है यहाँ से उससे भी कीव की तरफ गया है और यहाँ से तो कंप्लीट डायरेक्ट नॉर्थ से जो, जो एरिया है डायरेक्ट नॉर्थ से कीव की तरफ गया है। और ये बाहर के जो शहर हैं उनको सिर्फ वो आइसोलेट कर रहे हैं। जो बड़ा शहर है जैसे खार्किव है, जैसे जो कंप्लीट ऑक्यूपाइड एरिया था अब तक, वहां इंटेंस एंगेजमेंट्स हैं। जैसे अगर आप मारियोपोल में बता रहे हैं, उड़ीसा में, यहाँ इंटेंस एंगेजमेंट है ताकि जो फोर्सेज हैं वो यहीं पे हेल्ड रहें, वो फोर्सेज फॉल बैक ना करें, उनको कहीं ऑल्टरनेटिव प्लेस पे जाके मुकाबला ना करें, क्योंकि अंदर यूक्रेन के अंदर जो बाकी शहर हैं उनमें, उनमें खास रेजिस्टेंस है नहीं। जैसे हमने देखा सूमी क्रॉस करने के बाद यहाँ पे दो, दो तीन टाउन्स थे, इधर चर्नोबल क्रॉस करने के बाद दो तीन टाउन्स थे, लेकिन स्टेट बाजी जाके कीव पे रुकी।
हाँ।
North of Kyiv, north east of Kyiv, north west of Kyiv जो है वो तीनों तरफ से जो रशियन फोर्सेज हैं उन्होंने बिल्कुल कट ऑफ कर दिया और उधर से प्रेशर डाला जा रहा है। अब यह है कि रशिया क्या पूरे कीव को, पूरे कीव को अगर साउथ से, क्योंकि साउथ से कुछ ऐसी रेजिस्टेंस आने की, रीइंफोर्समेंट्स आने की उम्मीद नहीं है। रीइंफोर्समेंट्स अगर आएंगी किसी किस्म की तो या तो ईस्ट से फॉल बैक करेंगी या कुछ रिजर्व्स हो सकते हैं लवीव वगैरह में जो आ जाए उसको वो दूर से ही डिस्ट्रॉय करेंगे एरियल सर्वेलेंस के थ्रू उन पे नजर रखी होगी।
जी, तो अगर हम ओरिजिनल एरियाज को देख लें जो रूस के कंट्रोल में है, तो ये क्रीमिया का पूरा इलाका हो जाता है। आप उसके बाद मोल्डोवा से लगता हुआ ये इलाका, यहां पर भी एक एक तरह से हम समझ सकते हैं कि रूसी नियंत्रण है ही।
बिल्कुल रूसी है, बिल्कुल।
इसके अलावा जो रशियन फोर्सेज ने ऑक्यूपाई कर लिया, देखिए ये ये जो इलाके हो जाते हैं, ये इलाके हो जाते हैं, ये थ्रस्ट के इलाके हो जाते हैं, इन सारे एरिया से, और चेरनोबिल तो जैसे हम दिखा रहे हैं आपको वो है ही। तो ये सारे इलाके अब धीरे धीरे आ गए हैं। निशाने पर कीव है। जनरल सिन्हा भी हमारे साथ आ चुके हैं, बहुत स्वागत है आपका सर।
Thank you.
लेकिन विंग कमांडर शर्मा, ये समझाइए कि किस तरीके से ये मिसाइलें निर्णायक हो रही हैं। कह रहे हैं कि ऐसे भी हमेशा से ये मिलिट्री स्ट्रैटेजी में बताया ही जाता है और हमेशा इसका दावा किया जाता है कि अब जो फ्यूचर का वॉर है वो एयरफोर्स का वॉर है, जो हवाई रास्ते से आने वाली मिसाइलों का वॉर है। अब आमने सामने आप कोई गुत्तम गुत्ता की लड़ाई लड़ने नहीं वाले हैं। तो ये कितनी निर्णायक और ये किस तरीके से वीक कर चुकी है अब यूक्रेन की डिफेंसेस को?
स्मिता, सीधी सी बात यह है कि रूस एक सुपर पावर है और उसने सबसे पहला जो फर्स्ट अजॉल्ट किया वो यही था कि उनके सारा एडी सिस्टम जो एयर डिफेंस सिस्टम होता है उसको डिस्ट्रॉय किया और उसका मेजर जो एरिया जिससे कि उन्होंने माइलेज गेन किया वो सारे एयरपोर्ट डिस्ट्रॉय कर दिए, उनको डिफंक कर दिया। उसके साथ साथ जो उसकी मिलिट्री माइट, जो ताकत कम्युनिकेशन की थी, उस पर अटैक हुआ। तो ये दोनों चीजों को एक प्लानिंग के साथ करते हुए रूस ने एक, जिसको आप कह सकते हो गलियारा, एक स्पेस जब आप निकाल लेते हो, राडार्स उसके इनफेक्टिव हो जाते हैं, तो आपकी फोर्सेस को मूवमेंट का मौका मिलता है। तो एयर सुपीरियरिटी जो आज रशिया के पास है वो यूक्रेन के पास नहीं है, फर्स्ट डिसएडवांटेज। दूसरा, आपको लगा होगा कि कल तक ये युद्ध खत्म हो जाता, लेकिन ये युद्ध अब वापसी में रीगेन क्यों हो रहा है?
हाँ।
उसका रीजन ये है कि उनका टोटल, उनको पता था कि रशिया कैपेबल है हमारे एयर डिफेंस सिस्टम को क्रिपल करने के लिए, इसलिए उन्होंने पॉकेट्स में बैटरीज के थ्रू जो जो था उसको रिवाइव किया। सेंट्रल जो सिस्टम है उनका कमांड कंट्रोल सिस्टम, वो आज भी कीवू में बना हुआ है और कीवू की पोजीशन उनको पता है, अगर कीवू चला गया तो यूक्रेन चला गया, लेकिन ये पोजीशन टैक्टिकल सिचुएशन पर अब आ गई है। ये रशिया को भी पता है और ये यूक्रेन की फोर्सेस को भी पता है, इसलिए उसको डिवाइड कर रखा है, क्योंकि जो भी नाटो कंट्रीज से उनकी हेल्प आएगी, वो हेल्प आने का जो तरीका है वो ये बॉर्डर है, क्योंकि ये पूरा एरिया जो आपका ये देख रहे हो बेलारूस वाला और ये ये ऑलरेडी रूस डोमिनेटेड है, लेकिन उन्होंने फर्स्ट पोजीशन पर यह ट्राई किया कि वो फोर्सेस को
बेलारूस यहाँ तक है, ये रशियन टेरिटरी है, ये कुर्स्क और वो जो अपना वो इलाका है, कुर्स्क, ये वो स्मोलेंस्क।
रशियन टेरिटरी वो सारे आ गए, तो ये जो एरिया है ये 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 प्रो रशिया कहिए या रशिया सपोर्टेड कहिए, उन्होंने एंट्री यहां से कोशिश की, तीनों साइड से अटैक किया, सी सी मार्ग से भी किया, इधर से भी किया।
हाँ।
तो सबसे बड़ा पॉइंट जो अब आ रहा है इस टैक्टिकल सिचुएशन में वो है कि इनके पास, यूक्रेन के पास हथियार और पैसा, ये दो चीजें अगर किसी भी तरह से नाटो नाटो कंट्रीज वो अगर किसी भी रूप में।
और वो युद्ध जी वो कह रहे हैं कि हम दे रहे हैं, अमेरिका भी कह रहा है।